नमस्कार आज हमारे साथ स्टूडियो में मवजूद हैं प्रफिसर मारुति नंदन तिवारी जी जो लंबे समय तक कला का ध्यापन किये दर्जनों पुस्तके आपकी आचुकी हैं अब तक कला और संस्कृति पर एक जाने माने कला विद्ध हैं कला के अध्यता है आपको टाइगोर फेलो भी मिला है एमिरिटर्स प्रोफेसर भी रहे बनारसंदो इन्वर्स्टी में और साथ ही नहरु फेलो पर आपने यूके में कुछ दिनों कला का ध्यापन किया आज हम बाचित जिस विशे पर कर रहे हैं वो है कि कला से कैसे संस्कृति का द्वार खुलता है कला और संस्कृत का पारत्स परिकरिस्टा क्या है कला और संस्कृति किसी देश समाज को किस तरह प्रभावित करती है और समाज किस तरह से कला और संस्कृति को प्रभावित करता है इनके आपसी संबन्द क्या है और एक अच्छे समाज को गढ़ने में कला की क्या भूनका हो सकती है इन्ही चन्द मुद्दों पर हम बात करेंगे तो डाक्ट साब आपका स्वागत हमारे स्टूडियो में और सबसे पहले हम ये कहना चाहेंगे जानना भी चाहेंगे आप से कि कहा जाता है कि कला विकास का पैमाना तै करता है और कला एक क्या बोलेंगे साजा दिष्टिकूर, मानुवी मुल, परंपरा, सब्था, रीत, रिवाज को भी निधारित करता है जो किसी भी समाज के विकास के लिए जरूरी है तो इस टिपड़ी के परिपेच में आप कला और संस्कृत के रिस्तों को किस तरह से डिफाइन करेंगे रेखांकित करेंगे संस्कृती वहां से शुरू होती है जब एक समाज होता है और समाज होता है तो उसके जीवन पधती होती है जीवन शैली होती है फिर उसके लिए एक कुछ नियमों के आवशक्ता होती है तो वहाँ धर्म का एक स्वरूप तयार होता है और शास्त्र तयार होते हैं और फिर वही आपने जो प्रश्न किया उसके निमित कि अब जो शास्त्र में यानि सिधान्त में चीजें हैं उनको उस समय के लिए और आगे के लिए भविश्य के लिए एक नीती निर्धारक टत्तो के रूप में कैसे रखा जाए उसकी जो मूर्द अभिव्यक्ति है वो कला में होती है इसलिए कला जो है वो समाज का एक प्रकार से अगर कहें तो वो निर्धेशक भी होता है और समाज से ही वो विशे लेता है समाज में समकालीन दृष्टी धर्म में क्या है दर्शन चिंतन में क्या है जीवन में क्या है मंदिर अगर बनने है तो क्यों बनने है उनके बनने का उद्देश क्या है मूर्तियां बननी है, देव मूर्तियां बननी है तो किसकी बननी है, क्यों बननी है और उसमें जीवन मूल ले क्या है वो परावर उसका ध्यान रखा गया है कि हमारे हाँ जो जीवन मूल ले है वो सत्य है अहिंसा है अपदिग्रह है समाज में नारी की इस्थिति है उन सब को जीवन के बिविद आयामों को समाहित करता है यानि आप समाज में जो प्रत्यक्ष देख सकते हैं उसी समाज की परस्तुति आपको भूरत रूप में कला में मिलती है और वह एक परकार से जिसक परिवर्तन की गुझाईश होती है एक से दूसरे के भी यह एक स्थाई परमान बन जाता है यह अपने आप में और इसलिए इसका इसका दायरा बड़ा होता है और इसमें इसकी जो अभिल्यक्ति होती है जैसे बहुत चोटा उदारने के रेडियो में हम जब सुनते हैं और मौन में स्वर है और द्रश्य है उसकी वज़े से वो सारी चीज़े ज्यादा साफ होती है हम नारी की बात तमाम शब्दों में शरिंगार की बात कर देते हैं नारी की बात करते हैं मातरित्य की बात करते हैं लेकिन जब हम मौर्तियों में देखते हैं तो वो सारी चीज़े हो करके फिर वोही अंबिका पार्वतीक में हो जाता है और फिर सभी धर्मों में फ्रकारिता उसकी होती है हाधी आजल या जाती है मूर्धी बन्ती है यह भान्वर्म में अभी का फ्रकारिक हे दो पुत्र इसके माध्यम से कहीं शायद यह भी संकेत है कि हम population की वृद्धी की बात करें यानि संस्कृत का एक बड़ा संदेश है या हमें कहीं ने कहीं अपने आपको संयत रखना होगा इस दृष्टी से भी कि हमारा जो एक विकास है परिवार का समाज का जनसंक्या का वो हक किस रूप में हो तो लिएर साररे संदेश है जी नहीं मतलब कहने का मतलब यह है कै कला एक वहकिल है जिस पर सवार होके संस्कृति समाज और देश में लोगों तक पहुंशती है और अधिक व्यापक होती है जी उसका प्रवाव भी जगा होता। शास्त्र ग्यान के आधार पर आप पढ़ेंगे। लेकिन कला में तो एक सहज अभी व्यक्टिविति एक एक जिसको कहा जाए कि अब आसे क्षित शब्द हम व्यवार नहीं करना चाहते। लेकिन जिसने शास्त्र का बहुत इसे ग्यान नहीं है व को समझ लेगा। तो वह जो समझ है, एक सामान्य समझ और विशिष्टी समझ दोनों एक धरातल पर कला में आ जाते हैं, तो कला के समझने का आयाम बहुत बड़ा हो जाता है। उन्हें पॉपुलेशन तक वो कम्मुनिकेट कर लेता है। बलब एक कला करती नहीं जाने कितने चीज़ों को एक साथ अलग लोगों को कम्मुनिकेट करती है, बहुचा देखते हैं और उसके लोग अलग अलग इंटरप्रटेशन भी कर सकते हैं। और उसका कारण जो है, वो है, शास्त्र में तो लिपिबद्ध है। आपको वही भाशा दी है, वही समझ रहा है। लेकिन जब आप सारनात की बुद्ध मूर्ती देखते हैं धर्म शक्र में, तो गाउं से आने वाला एक व्यक्ति जो सहजी दृष्टी उसके होती है, तो वो कहेगा कि ओ लगता है किसी योगी की मूर्ती है। थोड़ी और समझ हुई, त तो कहेगा ये बुद्ध के उस स्वरूप के मूर्ती है जब सारनाति उन्होंने पहली बार आकर के धर्मो पदेश दिया था, संबोध ही अग्यान प्राप्ति के बाद बोड़ गया से, तो उसी हिसाफ से, मगर समझेगा सब, हर आदमी समझ लेगा, या वैशिष्ट है, औ वो के अलग-अलग perception है, लेकिन जहां तक मैं समझता हूँ कि संस्कृत ये संस्कृत के क्रीधात उससे बना हुआ है, करना, और ये तीन सब्दाते हैं, प्रकृति, संस्कृति और विकृति हैं, तो ये संस्कृति, प्रकृति जो इस्थोल भाव है, संस्कृति जो परिस्क करती है, परिस्कार करती है, सुधता प्रदान करती है, तो आप किस तरह से इसको डिफाइन करेंगे, थोड़ा भिस्तार से हमारे दसकृति, जी, दार्शिनिक अर्थ में विश्ण धर्मुत्तर पुरान का नाम आपने सुना होगा, वो जब ईश्वर और मोर्ति, और ईश् स्वरूप के संदर में चर्चा करते हैं, वो दो शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, प्रकृति और विक्रिति, प्रकृति ईश्वर का वह स्वरूप है, जिसमें कोई स्वरूप ने निराकार है, अद्रिश्य है, और जिसे आप शब्द अव्यक्त है, अमूर्थ है, लेकिन वही जो विक्रित ही होता है तो फिनामेनल हो जाता है वो अपने आपको अनेक रूपों में व्यक्त करता है दिखाने लगता है जैसे रिगवेद में आया एकम सद विप्रा बहुदा वदन थी रिगवेद में ही एक जगा और आया है कि रूपम रूपम प्रति रूपो वह एक ही स्वरूप है वह अपने को मल्टिप्लाई करता चला जाता है आप बुद्ध कह देते हैं मैं शिव कह देता हैं वह विष्णू कह देते हैं शक्ति कह देते हैं और इसमें कहीं न कहीं भारती संस्कृति का जो मूल तत्त्यों चेतना है वो चिपी हुई है एकम सत और वही शंकर आगे ले जाते हैं अद्वाइत में और अद्वाइत भाव जो भारती संस्कृति का है लोग कहते हैं न कि बहुदेववादी है इसे कंफ्लिक्ट है तो आपस के द्वन्द और संगर्ष को समाप्त करने का एक मात्र तरीका है अद्वाव क्योंकि अपने आप व्यक्त हो जाती है और वही भारती कला में भी है हम बुद्ध की उपासना करते हैं मैं शिव की उपासना करता हूं आप हो सकता है कि विश्णू की उपासना करते हो लेकिन संस्कृति का मूल तत्व चेतना वही है और वह है कि इस उपासना के माद्यम से जो आपने संस्कृति की संसकार की बात की आप कहीं ने कहीं अपने मैं का तिरोहन करके एक जो इष्ट देव है जिसे आप अपने से स्रेष्ट मानते हैं आदर्श मानते हैं और भक्ति के माद की शुरुवात करते हैं मतलब खुद को पहचान लेते हैं अपने मूल को पहचानना जीवन का उद्देश समझना और तभी सार्थकता होती है किसी भी व्यक्ति की समाज के लिए और वही संस्कृति का निर्माण होने लगता है जी अजया डर्ड साब ये तो बात रही कि ये संस्कृति की ये तो एक खास विसेस्ता है जो बहुत गहन अधेन वाले लोग समझ पाते हैं सामाने तोर पर अगर हम कहें तो संस्कृति की क्या विसेस्ताएं हैं चार पांच और उसका महत तो क्या है हमारे जीवन में संस्कृति हुआ कि आप समाज में समू में व्यक्ति ने जब से रहना शुरू किया वहीं से समाज और संस्कृति की शुरूआत होती है जब समाज की शुरूआत होती है तो फिर उसके बाद संस्कृति का एक हिस्सा धर्म होता है धर्म यानि आपको कहीं ने कहीं कोड आफ क अंदर में हम लोग महसूस कर रहे हैं कि हर व्यक्ति व्यक्तिवादी हो गया है, अपने बारे में, अपने दाइरे में ही सोचता है, उससे बाहर निकल करके, जो सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात थी, सर्वे भवन्तु सुखिना का चिंतन था, वह है संस्कृति का मू और वहां से जब शुरू होता है, तो उसके तमाम स्टिफ्स बताएगे हैं, सत्य भी उसी में है, अहिंसा भी, क्योंकि इसमें से सब का पाल करने तो इश्वर्त बन जाएंगे, किसी ये का भी हम करेंगे जब, तो उसका जो समाज में जो द्वन्द है, वो संघर्ष जो है वो होगा, आपका परिशकार होता रहे, संस्कृति में ये अभी है, कि धर्म के माद्यम से आपका परिशकार होता रहे, संशोधन होता रहे, और आप कहीं न कहीं आत्में चिंतन के माद्यम से, स्वैम से, हरिशंद्र होने में बहुत समय लगेगा, लेकिन कहीं न कहीं शु से ड़ट सब क्योंकि हमारा समय खतम हो रहा है और आपने ये बहुत अच्छी बात की समाज और लोगों को एक बेक्तिवाद को और सामुइक्ता को तो यह माना जाता है कि संस्कृति सामुदाइक जीवन का एक आधार है और दूसरे सब्दों में कहें तो संस्कृति कुछ नह और फिर हम कारेकरम को समापन के और का बिलकुल आपने ठीक कहा कि जब हम होते हैं मैं संस्कृति नहीं है हम संस्कृति है और हम जब संस्कृति होती है तो हम कला के संदर में अगर कहें तो उसी हम को संस्कृति कला व्यक्ति करती है आप भारती मंदिर को अगर आप देखें तो आपको लगेगा कि ये पूरे चराचर जगत की अभी व्यक्ति है नीची आप देखेंगे मंदिर के चारोर तो आप देखेंगे कि देवता भी है, रिशी भी है, पशु भी है, वनस्पती जगत भी है ठीक है ना, अपने सारे उसके साथ साथ देवता है तो उनका वाहन के रूप में पशु है, हर देवता के साथ वरिक्ष परियावरण की बादेचिंता है, वो पूरे परियावरण के साथ पूरा प्रकृति सब कुछ है, कला उसको लेकर चलती है, संस्कित उसका मैसेज देती है, हमारी प्रोडूसर नहीं सारा कर दिया है, कि समय समाप्त हो रहा है, क्योंकि इस पर तो काफी लंबी बादचित की जास तकती है तो आपने एक वस्तूता है, हम लोगों ने समुदर में गोता लगाने की कोशिश की है, तो चलिया, फिर होती रहेगी बादचित, आप हमारे स्टूडियो में आए, हमसे बादचित किया, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, नमस्कार, देखो पवन चली पूरवाई है, खुशियों की मस्ती छाई है, हम नई सुबह की ओर चले, वे तो प्यार करन की आई है, खुल के इजहार करें, अब ना इंतिजार करें, चल प्यार, अब प्यार करें। करें आपका बहुत प्यार करें, अब प्यार करें। खाते हैं कसम हम प्यारे निभाएंगे, चाहतो के संग तेरे जिन्दगी बिताएंगे। प्यार की हद हम प्यारे करें, दिल ना बेकरार करें। चल प्यार, अब प्यारे करें। चल प्यार, अब प्यारे करें। चल प्यारे करें। तो हे मेरी आशकी, तो हे मनमीत हो। जीवन के गीत का तू ही संगीत हो। तो हे मेरी आशकी, तो हे मनमीत हो। जीवन के गीत का तू ही संगीत हो। तो तुझ पे निजार करें। ये खता बार बार करें। चल प्यार अब प्यार करें। आरे हो। आरे अंजली। वाओ। और बता, कैसी है। मैं ठीक हूँ। अंकल अंटी कैसे है। वो भी ठीक है। और तेरा कॉलेज कैसा चल रहा है। चल रहा है। तू बता। मैं तुभी पर ठीक हूँ। सब अच्छा है। आ, बैट। यार अंजली। तू बहुत अपसेट सी लग रही है। क्या हुआ। पता नहीं यार। आज कल रात में मुझे नीन नहीं आ रही है। कभी-कभी तो बुखार सा भी लगता है। रात में पसीना भी बहुत होता है। तुम्हारे सीने में भी दर्द होता है क्या। हां। हलका-हलका सा दर्द होता है। आजकाल तो मेरा वेड भी कम हो रहा है तुझे तो खासी भी आ रही है किते दिन से आ रही खासी तुझे यहीं लगभाक, तो तीन हबतों से आ रही है तुने डॉक्टर को दिखाया? नहीं कहीं तुझे टीबी तो नहीं टीवी? हाँ टीवी एक संक्रामक बिमारी है जो किसी को भी हो सकती है तू चल मेरे साथ अरे रुकतो नहीं तू चल दोटर के पास जमार एक बाच चिकप करा लेती है जी हाँ टीवी एक संक्रामक बिमारी है ये कभी भी किसी को भी हो सकता है यदि किसी को कई दिनों से खांसी हो, बुखार आ रहा हो, बलगम की शिकायत हो, तो तुरंद अपने नजदी की स्वास्त केंद पर संबर्ग करें